Assalamualaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तो हम लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब पिछले 24 घंटे में 4211 नए कोरोना वायरस के मरीज रिकॉर्ड पर आए हैं, जबकि पाँच हज़ार एक सौ बासठ लोग ठीक हुए हैं और चार लोगों की मौत भी हुई है। सऊदी अरब में अब तक छः लाख सत्तासी हज़ार दो सौ चौंसठ कोरोना वायरस के मरीज रिकॉर्ड पर आ चुके हैं, जबकि छः लाख चालीस हज़ार तीन सौ तिरपन लोग अब तक इस बीमारी से ठीक हुए हैं और आठ हज़ार नौ सौ चालीस लोगों की अब तक मौत भी हुई है। सऊदी अरब में इस वक्त जो आईसीयू में केस है उनकी तादाद नौ सौ सड़सठ है। सऊदी अरब में अब तक सत्तावन मिलियन इकहत्तर हज़ार एक सौ सोलह लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाई जा चुकी है। इसके साथ ही अगली अपडेट ये है कि सऊदी में भारतीय दूतावास ने मासूम भारतीय प्रवासियों के लिए अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल के माध्यम से जानकारी जारी की है। दूतावास का कहना है कि अपनी नौकरी बचाने की जद्दोजहद और वापस काम पर लौटने की ख्वाहिश ने धोखेबाजों को नया मौका प्रदान कर दिया है। दूतावास ने ट्विटर के माध्यम से बताया है कि कई लोगों के द्वारा सऊदी से भारत जाने के लिए प्रवासियों को सपोर्ट के नाम पर ठगी का मामला सामने आया है। आपको बताते चलें कि एम्बेसी सपोर्ट या ईमेल के जरिए लोगों को एसएमएस कर के मदद के नाम पर उनसे ठगी और पैसे लूटे जा रहे हैं। मिनिस्ट्री ने कहा है कि इस तरह के, इस तरह की ठगी में फंसने की ज़रूरत नहीं है। आपको किसी भी तरह की जानकारी के लिए दूतावास के आधिकारिक वेबसाइट से ही जानकारी लेनी चाहिए। आधिकारिक वेबसाइट जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग जो हैं, जो सऊदी अरब में रहने वाले भोले भाले इंडियन लोग हैं, उनसे कहते हैं कि हम आपको सऊदी अरब से इंडिया भेज देंगे और आप दोबारा जो है वो काम पर लौट सकते हैं। इस तरह के लोगों के पास मैसेज करके और लोगों से जो है वो पैसे लूट रहे हैं। तो आप लोग भी इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखिए कि इस तरह के ईमेल आपके पास है, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस तरह के ईमेल या कोई भी ऐसा ईमेल जिस पर आपको शक हो तो आप बिल्कुल ही उस ईमेल का जवाब न दें। अगर आपको इंडियन एम्बेसी से कोई भी काम है तो जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस ईमेल पर आप जो है इंडियन एम्बेसी से कांटेक्ट कर सकते हैं। इंडियन एम्बेसी के या ट्विटर अकाउंट पर जाकर आप उनसे जो भी जानकारी आपको चाहिए आप पूछ सकते हैं। इसके साथ ही अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में 4000 ऐसी फैक्ट्री है जो कि गैर मुल्कियों के ऊपर ज़्यादा निर्भर करती है, यानी ज़्यादा डिपेंड करती है। यहाँ पर अपडेट के मुताबिक बताया गया है कि मिनिस्ट्री का कहना यह है कि इन 4000 फैक्ट्रियों में जो मेन मेन पोस्ट होगा, अब उन तमाम पोस्ट पर सऊदी शहरियों को रखा जाएगा और जो गैर मुल्की इन पोस्ट पर काम कर रहे होंगे उनको इन फैक्ट्रियों से निकाला जाएगा। जैसा कि आपको पता ही है कि सऊदी अरब में अभी लगातार सऊदीएशन जो है वो किया जा रहा है और जो बड़ी बड़ी पोस्ट है, मेन मेन पोस्ट है, उन तमाम पोस्ट पर सऊदी शहरियों को रखा जा रहा है और जो गैर मुल्की उस पोस्ट पर काम कर रहे होते हैं उनको हटाया जा रहा है। तो अब 4000 कंपनी और टारगेट में सऊदी गवर्नमेंट की आई है जहां पर अब सऊदी शहरियों को जो है वो रोज़गार दिया जाएगा। जो अजनबी यहाँ पर काम कर रहे हैं उनको निकाला जाएगा। तो ये एक अजनबियों के लिए और बुरी खबर है। इसके साथ ही अगली अपडेट ये है कि जेद्दा बलदिया की टीम की तरफ से अपडेट जारी करते हुए बताया यह गया है कि जेद्दा के इलाके में जो इमारतों को गिराया जा रहा है, जिन बिल्डिंगों को हटाया जा रहा है, इन इमारतों में जो रहने वाले सऊदी शहरी हैं उनको सऊदी गवर्नमेंट मुआवजा भी दे रही है और साथ में रहने के लिए जगह भी दे रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि जो कच्ची इमारतें बनी हुई हैं उनको सऊदी गवर्नमेंट हटा हटा रही है और साथ में जो बिना दस्तावेज के इमारत तैयार है उन इमारतों को सऊदी गवर्नमेंट जो है वो तोड़ रही है। यहाँ पर आपको बता दें कि अभी तक ग्यारह हज़ार से ज़्यादा इमारतों को जो है वो हटाया जा चुका है, जबकि टारगेट जो है वो सऊदी सरकार का पचास हज़ार इमारतों को हटाने का है। तो ये कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट थी जो सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सऊदी अरब के हवाले से जो भी ताज़ा तरीन अपडेट, ताज़ा तरीन जानकारी होगी वो देखने को मिलती रहेगी। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।